Hello friends, welcome to back my channel. आज मैं फिर से आपके छोटे छोटे नन्हे मुन्ने बच्चों के लिए आयरन, कैल्शियम, प्रोटीन, फाइबर से भरपूर बहुत ही ज़्यादा हेल्दी रेसिपी लेके आई हूँ। सर्दी के मौसम में हरी ताज़ी सब्जियाँ मार्केट में बहुत ही आते हैं, लेकिन हमारे बच्चे सब्ज़ी खाना पसंद नहीं करते हैं। अगर आप सब्ज़ी में पाए जाने वाले न्यूट्रिशन बेबी को भरपूर मात्रा में देना चाहते हैं तो अगर इस तरह से बना के फ़ूड देंगे तो हरी सब्ज़ी में पाए जाने वाले न्यूट्रिशन बेबी को भरपूर मात्रा में मिलेगा। तो चलिए इस हेल्दी सी एंड इजी सी फ़ूड को बनाना चालू करते हैं। इस हेल्दी फ़ूड को बनाने के लिए यहाँ पे हम एक पेन लेंगे और इसके अंदर में कटा हुआ आलू, जिसे मैंने काट के रेडी कर लिया था, साथ में बीन्स और हरी मटर सेम सेम क्वांटिटी में ऐड कर लेंगे। थोड़ी सी पानी ऐड करते हुए इसे गैस ऑन करते हुए लगभग पाँच से छः मिनट अच्छे से कुक होने देंगे। तो टोटल यहाँ पे मैंने छः मिनट सारा चीज़ों को बॉईल कर लिया था। सारा चीज़ अच्छे से कुक होके रेडी हो चुका है और इसे ठंडा कर लेंगे, गैस का फ्लेम को ऑफ कर देंगे। अब लेंगे ग्राइंडर जार और इसके अंदर में हल्का सा ठंडा होने लगे सारा सब्जियाँ ऐड कर देंगे और इसका फाइन सा प्यूरी बना लेंगे। तो यहाँ पे हमने बॉईल किया सब्ज़ी का प्यूरी बन के तैयार हो चुका है। आप चाहे तो इस प्यूरी को ऐसे भी बेबी को दे सकते हैं, लेकिन इसे ज़्यादा हेल्दी बनाने के लिए अब हम दोबारा से पेन बिठाएँगे और गरम कर लेंगे। साथ में एक चम्मच घी ऐड कर लेंगे। घी गरम होने लगे, अब इसके अंदर में ऐड कर देंगे दो बड़ा चम्मच सूजी। सूजी ऐड करने के बाद में लगातार सूजी को रोस्ट कर लेंगे लगभग एक मिनट। जैसे यहाँ पे सूजी में खुशबू आने लगे और सूजी हल्का सा फूलने लगे घी के अंदर में, अब इसके अंदर में हम ऐड कर देंगे लगभग छोटा एक गिलास बराबर पानी। पानी ऐड करने के बाद में फटाफट घोल को चला लेंगे और लो टू मीडियम फ्लेम में दो से तीन मिनट पका लेंगे। तो इसे पकाते हुए तीन मिनट हो चुका है। हल्का सा यहाँ पे सूजी फूलने लगा है। अब इसी टाइम पे मिला देंगे थोड़ी सी स्वाद के लिए नमक और भुना हुआ ज़ीरे का पाउडर और थोड़ी सी एक चुटकी हींग। बहुत ज़्यादा छोटा बच्चा है तो आप यहाँ पे नमक स्किप कर सकते हैं। और जो हमने वेजिटेबल का प्यूरी बना के रखा था इसे अब ऐड कर देंगे। तो सारा प्यूरी को ऐड करने के बाद में लगातार इसे चलाते हुए दोबारा से हम तीन से चार मिनट पका लेंगे। तो यहाँ पे फूड को हमने पकाते हुए टोटल छः से सात मिनट हो चुका है और सारा चीज़ अच्छे से पक चुका है और ये गाढ़ा होने लगा है। तो लीजिए अब हमारा सुपर हेल्दी फूड बनके तैयार है। अगर आपको लगे कि ये फूड ज़्यादा गाढ़ा है तो आप थोड़ी सी गर्म पानी ऐड करके फूड को एडजस्ट कर सकते हैं। और फूड का कंसिस्टेंसी आप अपना बेबी का एज का अकॉर्डिंग पतला या तो फिर गाढ़ा करके दे सकते हैं। हल्का सा ठंडा होने पर इस फूड को हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे।
सर्दी का मौसम में इस तरह आप वेजिटेबल प्यूरी का सूप बनाते हुए फ़ूड में ऐड करके बेबी को देंगे तो बेबी को जितने भी सब्ज़ी में पाए जाने वाले न्यूट्रिशन हैं भरपूर मात्रा में मिलेगा और इसे खिलाने से बेबी का वज़न तेज़ी से बढ़ेगा, साथ में बेबी का हड्डियाँ भी मजबूत होगा और ये फाइबर से भरपूर है तो बेबी को पचाने में भी काफ़ी इस फूड को आसानी होंगी। इस फूड को आप छः महीने से लेकर पाँच साल तक के बच्चों को कभी भी दिन में एक बार बनाकर दे सकते हैं। तो डियर पेरेंट्स, आज का रेसिपी आपको कैसा लगा अपना फीडबैक ज़रूर दे। ऐसे न्यू और healthy recipes सबसे पहले पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को share करें, लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। Don't forget like, share and subscribe my channel and thanks for watching my video. Bye bye.